हरे कृष्ण राधिरादीजी सबको राधा अश्टमी के पर्व की बहुत बहुत शुब कामनाई आज राधा रानी का जर्म दिन है और राधा रानी की जर्म दिन के अफसर पर आप पूजा में किन चीजों का भोग लगाएं ताकि आप पर राधा रानी की सदीव किर्पा बनी रहे राधा अश्टमी का पर्व है और हर साल भाध्रपद मास्कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को जनमाश्टमी मनाया जाता है वहीं भाध्रपद मास्कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को राधा अश्टमी मनाया जाती है यह जनमाश्टमी की ठीक पंदा दिन बाद आता है इस दिन लोग राधा रानी की पूजा अरजना कर उनका जनमोत सब मनाते हैं दार्मिक मानेताओं के अनुसा राधा अश्टमी के दिन वरत और पूजन करने से जीवन में प्रेम और खुशियां आती है इस दिन राधा जी को पसंद करने के लिए लोग उने तरह तरह के भोग लगाते हैं राधा जी और कृष्ण भगवान के वीदी फुर्वक पूजा के अर्चना करने से उनका आशीश सदा बना रहता है और हर मनोकामना पूर्ण होती है ऐसे में आए जानती हैं कि राधा अश्टमी की पूजा के लिए आको किन किन चीजों की आफशकता है साथ ही जानेंगे किशोरी जी के जनमोत्सव के सही विदी पूजन तथा भोग सामक्री राधा अश्टमी कब हैं? पंचांग के अनुसार 10 सितंबर 2024 को रात 11 बसकर 11 मिनट पर बात्र पदमा की शुकल पक्ष की अश्टमी तिथी का आराम हो जाएगा और यह 11 सितंबर रात 11 बसकर 46 मिनट पर रहेगी इसलिए उद्या तिति को माने तो 11 सितंबर को राधा अश्टमी मनाई जाएगी राधा अश्टमी पूजन सामक्री क्या है? धारमिक मानेताओं की अनुसार राधा अश्टमी की दिन राधा रानी की पूजा अरादना करने से धन, सुक, समरिद्धी और एश्वरे की प्राप्ति होती है इस खास मोके पर किशोरी जी की विदी पूर्वपूजा करने के लिए आपको कुछ पूजन सामक्री की जरूरत होती है राधा रानी की पूजा के लिए अक्षत, फूल और लाल चंदन, रोली, सिंधू, धूब, दीप, सुगंद, इत्र, पंचामरित, खीर, फल, मिठाई, ने, वस्त्र, फूलों की माला आपोशन समेथ सभी पूजन समंगरी को शामिल करें राधा च्ट में पर लगाएं इन पांस तरह की भोग राधा च्ट में के दिन राधा हरानी को अरबी के सबजे का भोग लगाया जाता है और यह शुब माना जाता है राधा जी को पंजामरित का भोग भी जुरूर लगाना चाहिए पंजामरित कृष्ण करिया और राधा रानी दोनों को भोग प्रिया है इसके अलावा राधा रानी के बात पीली मिठाई और फल का भोग भी जुरूर लगाना चाहिए मीठी में उन्हें माल पुआ ये रबडी का भोग अर्पित करें और इन पांच चीजों के भोग के साथ साथ आप पान बीड़े का भोग भी लगा सकते हैं क्योंकि पान श्रीराधा रानी को प्रिय है और इसकी परशादी ग्रहन करें और इससे आपके घर में सदेव राधा रानी की क्रिपा बनी रहेगी और ठाकुर जी की क्रिपा बनी रहेगी इसी के साथ ये है छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कमेट में श्रीराधे राधे लिखें जै श्रीराधे